नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे आज ADANI GROUP के बारे में। और मैक्सिमम लोग ये पूछ रहे थे कि सर ADANI GROUP में क्या हुआ है, ADANI GROUP के स्टॉक्स को बेच के निकल जाएं, क्या आगे मोमेंटम देखने को मिल सकता है। बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिस पे हम लोग डिस्कशन करेंगे और काफ़ी ज़्यादा आंसर आपको देने की कोशिश करेंगे कि आखिर चल क्या रहा है ADANI GROUP में, और जो एकदम फ्रेश इन्वेस्टर है या फिर बिल्कुल फ्रेश रिटेल इन्वेस्टर है उसको क्या करना चाहिए, उसको किस तरीके से अपने आप को प्रिवेंट करना चाहिए इस तरीके की सिचुएशन में। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे, आपको पता ही है हमारा टेलीग्राम चैनल है और हमने आपसे कल वादा किया था कि हम यहाँ पे आपको प्राइस एक्शन स्टॉक प्रोवाइड करेंगे और स्विंग ट्रेड स्टॉक प्रोवाइड करेंगे। तो दोनों ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं और आज आपको बढ़िया मूवमेंट देखने को मिला सन फार्मा में, काफ़ी लोगों का काफ़ी बढ़िया बेनिफिट हुआ। कल फिर से यहाँ पे देखने को मिलेगा प्राइस एक्शन स्टॉक, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके तुरंत ज्वाइन करिए। तो दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आज भी अडानी गैस में, ADANI TOTALGAS की बात करें तो देखिएगा 5% का लोअर सर्किट आपको देखने को मिल रहा है और कॉन्टिन्यू है, ये चीज़ देखिएगा कॉन्टिन्यू है आफ्टर द क्लैरिफिकेशन। तो ये थोड़ा सा ट्रेजिडिक ड्रामा टाइप का लग रहा है कि देखिएगा किस तरीके से एक पर्टिकुलर न्यूज़ का सर्कुलेट होना, सारे न्यूज़ चैनल के थ्रू इस पर्टिकुलर न्यूज़ का सर्कुलेशन होना और then after that उसका बैकडअप हो जाना और ये बताना कि ये थोड़ा मिस्टेक हो गया था या फिर ये इंटेंशनली किया गया है या फिर ये ADANI GROUP की जो इमेज है उसको ख़राब करने के लिए किया गया है। और क्लैरिफिकेशन आने के बाद भी अगर स्टॉक में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है तो इसका मतलब ये है कि अभी कुछ ना कुछ ऐसा बाकी है, कोई ऐसा सस्पेंस ऐसा बाकी है जिसके कारण इन्वेस्टर जो है वो अभी भी डरा हुआ है। क्योंकि अगर आप, अ, मैक्सिमम देखते हैं कि कोई बैड न्यूज़ आती है तो with in one two, uh, maximum three days में देखिएगा स्टॉक में थोड़ा सा स्टेबिलिटी देखने को मिलती है। एटलीस्ट जितनी तेज़ी से स्टॉक गिर रहा होता है उसमें थोड़ी सी कमी आती है। बट यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो चाहे आप बात करें ADANI TOTALGAS के बारे में या फिर आप बात करेंगे देखिएगा adani enterprises के बारे में, तो जितने भी स्टॉक हैं, जितने भी स्टॉक हैं यानी कि वन ऑफ द फेवरेट जो स्टॉक हैं लोगों के ADANI GROUP के, उनमें लगातार लोअर सर्किट लग रहा है। इवन आप बेच भी नहीं सकते हो माल को और ना आप इस पर्टिकुलर पैनिक सिचुएशन में खरीदने की सोच पा रहे हो। तो ये इसलिए हो रहा है क्योंकि अभी कहीं ना कहीं बहुत सारी बातें, आ, सामने आई हैं कि ऐसा क्यों हुआ, क्लैरिफिकेशन इतनी देर में क्यों आया और इतनी बड़ी गलती हो कैसे गई, सारी मीडिया रिपोर्ट इस तरीके से कैसे गलत हो सकती हैं और रिटेल इन्वेस्टर का विद इन वन डे में इतना बड़ा लॉस हो गया। तो उसका देखिएगा आप जान सकते हैं कि कितना ज़्यादा रिटेल इन्वेस्टर डर जाता है इस पर्टिकुलर सिचुएशन में। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि अगर आप इस स्टॉक में अपने इसमें पैसा बनाया है तो आपको ये पता है कि इन स्टॉक्स में आपको 200 परसेंट से, अगर आप देखेंगे 200 परसेंट से आपको कम से कम 900 परसेंट तक के रिटर्न देखने को मिले, यानी कि 200 परसेंट से 900 परसेंट तक के रिटर्न देखने को मिले। तो जब आप इतना ज़्यादा एक पर्टिकुलर सिचुएशन में, एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन में इतना ज़्यादा मूवमेंट किसी भी स्टॉक में देखते हैं, तो उस स्टॉक में आपकी जो सोच होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि अगर स्टॉक इतनी तेज़ी से भाग रहा है then you have to be prepared for the 70 percent और 90% परसेंट करेक्शन, यानी कि इतना कोई बड़ी बात नहीं होती है। अभी ADANI GROUP के जितने भी स्टॉक हैं अगर आप देखेंगे तो 40 परसेंट से कम ही गिरे हैं। अगर आप देखेंगे 40 परसेंट से कम ही का फॉल आपको देखने को मिल रहा है। तो जब आप इतनी ड्रिवन रैली देखने को मिलती है आपको, तो इस तरीके की सिचुएशन में आपको इसके लिए बिल्कुल मेंटली प्रिपेयर्ड रहना होता है कि इस स्टॉक में इन लेवल्स पे गिरावट भी आ सकती है, और जब इतने बड़े आपने रैली देख ली है तो इतना करेक्शन तो एकदम बिल्कुल यहाँ पर जस्टिफिएबल है। तो सबसे पहले देखिएगा जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है उन्हें लगता है कि कंपनी अच्छी है और कंपनी के देखिएगा अभी शॉर्ट टर्म पैनिक बना हुआ है, तो उनको यहाँ पर बने रहना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये पैनिक आपको शॉर्ट टर्म में ही देखने को मिलेगा। जब प्रॉपर क्लैरिफिकेशन आ जाता है, स्टेबिलिटी आ जाती है, तभी आपको आने वाले टाइम में फिर से एक रिबाउंड देखने को मिलेगा स्टॉक में। और लेकिन काफ़ी जो इन्वेस्टर रहेंगे वो काफ़ी अलर्ट रहेंगे, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पेन आपको देखने को मिल रहा है डेली बेसिस पे। सात आठ परसेंट का लगातार गिरावट आपको सारे स्टॉक में देखने को मिल रही है। और देखिएगा ADANI POWER में भी आपने एक ड्रिवन रैली देखी थी, क्या देखी थी? एक ड्रिवन रैली देखी थी, और वो रैली अगर आप देखेंगे तो 127 के आसपास स्टॉक आ चुका है। काफ़ी बढ़िया 165 का हाई बनाने के बाद स्टॉक पे लगातार करेक्शन आ रहा है। तो कुछ तो स्टॉक ऐसे हैं कि केवल अडानी का नाम लिखा है आगे उनके, इसलिए वो गिर रहे हैं, क्योंकि उनमें कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ADANI POWER के बिजनेस में कोई दिक्कत नहीं है, मैं पहले बता देता हूँ। सेकेंड चीज़ आपको पता है कि आगे ग्रोथ पोटेंशियल क्या है, जिसके बेसिस पे आपको स्टॉक्स बताए गए थे एट्टी नाइन्टी रुपीज़ के लेवल पे, और वहाँ से आपको बहुत बड़ी ड्रिवन रैली भी देखने को मिली है। तो ये चीज़ें क्या है कि केवल ADANI GROUP पे पूरी चीज़ आ रही है, इसलिए आपको ये गिरते हुए देखने को मिल रहा है। बिजनेस में कोई भी डिफॉल्ट नहीं है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर मैं बिजनेस के बारे में बताता हूँ, और आज क्लैरिफिकेशन भी आया है, एक्सक्लूसिव इंटरव्यू दिया है सीएफओ एक्सप्लेनेशन ने। देखिए सीएफओ ने यहाँ पर एक्सप्लेनेशन दिया गया है कि आफ्टर सेवन बिलियन का जो लॉस हुआ है, सेवन बिलियन डॉलर की जो नेटवर्थ कम हुई है स्टॉक की, तो उसके बाद क्लैरिफिकेशन क्या आया है? क्लैरिफिकेशन ये आया है कि देखिएगा जो ADANI GROUP में ये जो पर्टिकुलर जिन भी डीमैट अकाउंट्स की या फिर जिन भी इन्वेस्टर्स की बात हो रही थी, वो इन, इस पर्टिकुलर कंपनी में 2010 से पहले से, यानी कि 2010 से, यानी कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं। ऐसा नहीं है कि जब ADANI GROUP में ये रैली देखने को मिली है then ये इन्वेस्टर आए हैं, और ऐसा साफ साफ यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, Adani Group told NDTV in an exclusive interview in the backdrop of the recent sharp in the group stock valuation. और साथ ही साथ अगर आप देखेंगे जो ये पर्टिकुलर फॉल देखने को मिला है, इसके कारण काफ़ी ज़्यादा इंटरव्यूज़ भी, अ, कंपनी की तरफ से हो रहे हैं, मैनेजमेंट की तरफ से हो रहे हैं, बट वो अभी पूरी तरीके से संतुष्ट नहीं कर पा रहे हैं कि किस तरीके से एफपीआई अकाउंट की ब्लॉक की न्यूज़ आई और then after that उसमें इतना बड़ा फॉल देखने को मिला। और जो ये बिग इन्वेस्टर हैं आप जानते ही हैं, अल्बुला इन्वेस्टमेंट फंड है, क्रिस्टा फंड है और A P M S, अ, फंड है, were frozen by the N S D L. तो जैसे ही ये पर्टिकुलर मीडिया में रिपोर्ट सर्कुलेट हुई और then after that आप देख सकते हैं कितना बड़ा फॉल आया है स्टॉक में। तो अभी मैनेजमेंट की तरफ से देखिएगा जो बयान आया है उसमें ये बताया गया है कि आप देख सकते हैं ADANI PORT की जो एनुअल ग्रोथ है वो डबल डिजिट में है। कितनी है? डबल डिजिट में है, and they are market leader, यानी कि जो बिजनेस है उसमें वो डबल डिजिट ग्रोथ में है। सेकंड बहुत बड़ी चीज़ है कि मार्केट लीडर हैं। अगर आप वैल्यूएशन को देखेंगे, अगर आप बिजनेस पे कॉन्फिडेंट हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपको इंडिकेशन ये दिया जा रहा है कि अगर आप शॉर्ट टर्म पैनिक में हैं तो लॉन्ग टर्म का मत भूल जाइएगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ the port जो है अडानी के अंडर में है और इससे आपको पता है कि बहुत बड़ा बिजनेस होता है, ना केवल गवर्नमेंट का बल्कि प्राइवेट प्लेयर्स का भी। तो ये मार्केट लीडर हैं और would simply say this, you take India's best IT company, India's best FMCG company, India's best bank, and you put Adani Port, Adani Green, Adani Transmission alongside them and look over growth rate. यानी कि उन्होंने कहा है कि आप टॉप IT कंपनी देख लो, आप टॉप एफएमसीजी कंपनी देख लो, आप टॉप इंडियन बेस्ट बैंक देख लो और फिर हमारे बिजनेस में आ जाइए, तो आप कंपैरिजन कराएँगे तो हम कहीं ना कहीं आगे निकल जाएँगे। चाहे आप ADANI PORT की बात करें, चाहे ADANI GREEN की बात करें, चाहे अडानी ट्रांसमिशन की बात करें। तो ये जो बयान आया है, जो ये पर्टिकुलर बैकअप बयान आया है, वो काफ़ी कॉन्फिडेंटली है, लेकिन अभी कुछ देखिएगा बहुत सारी चीज़ें पर्दे के पीछे भी होती हैं, नहीं पता चलती हैं। तो वन ऑफ द देखिएगा आपका यही एक, अ, राय होनी चाहिए कि अगर आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए हैं, लॉन्ग टर्म का पॉइंट ऑफ व्यू है, तो आपको थोड़े दिन ये पेन सहना पड़ेगा और then after that धीरे धीरे जब ये खबर, ये जो पर्टिकुलर न्यूज़ है वो शांत हो जाएगी, तब आपको लॉन्ग टर्म में 3 साल में, 5 साल में यहाँ पे, अ, बिजनेस देखने को मिलेगा और यहाँ पे बढ़िया वैल्यूएशन देखने को मिलेंगे। क्यों देखने को मिलेंगे? क्योंकि इनके जो मैक्सिमम बिजनेस है उसमें वो मोनोपोली क्रिएट करते हैं, वो एक तरीके से मार्केट लीडर हैं, तो इसलिए वो ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं, इसीलिए, अ, गो-, अ, मतलब, अ, मार्केट ने उन्हें वैल्यू दी है, इतनी ज़्यादा वैल्यू दी है। तो सभी से कहूँगा अभी फ्रेश बाय जब तक स्टॉक स्टेबल ना हो जाए, जब तक उसमें बिल्कुल तरीके से स्टेबिलिटी ना हो जाए, तब तक मत करिए। और जितने भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इन सब कंपनियों में बैठे हुए हैं उनको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि शॉर्ट टर्म पेन जब खत्म हो जाएगा तभी आपको स्टॉक में रिबाउंड देखने को मिलेगा। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.